सबस्तुत इस वे कंदियो में मोहती हैं इस वे कंदियो में हम जानने वाली हैं कितनी पॉस्ट होगी क्या सेहरी होगी क्या ओल इंडिया के कंडिटे अप्लाइ कर सकते हैं या नहीं साथ में आपकी फीस क्या रहने वाली है और केसे आपको एपलाई करना होगा सभी इंफोर्मेशन आपको एक ही वीडियो में प्रोवाइड गराएंगे तो हमारे साथ बने रहे हैं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेर चलूर कर देना दोस्तों तो सबसे पहले आज की जो वेकेंसी निकाली गई है वो ICMR से ओने वाली है जो की नेशनल इंस्ट्यूट ओफ नूट्रिशन से है तो यहाँ पर ICMR के लिए वेकेंसी है जो की चार चार दोहजार तेश को नोटिफिकेशन रिलिज किया जा चुका है वोकन इंटर्व्यू का यहाँ पर नोटिफिकेशन है जिसमें डाइट एंड बायो मारकर सर्वे इन इंडिया लिखा गया है उत्तर परदेश स्टेट टू को ओर्डिनेट दा स्टेडी यहां पर कम्यूनीटी मेडिसिन किंगगर्जस मेडिकल उनिवर्सिटि चॉकलकनाव उत्तर परदेश तो यहां पर आपका जो है डेप्टेशन बेसीस पर जो पोस्ट होने वाली है वो कहां के लिए निकाली गई है जो King Orges Medical University है उसके लिए है 9.30 a.m. से 11.30 a.m. आपका जो है Walken Interview होगा मतलब Walken Interview के लिए आपका Reporting टाइम होगा Venue आगे हम आपको बताएंगे Post आगे बताएंगे सभी चीज़े आगे हम बताने वाले हैं इस वीडियो में 19 अपरेल को आपका Walken Interview रहने वाला है Project Junior Medical Officers की Post है Project SRF Food and Nutrition की यहां पर Post है Project SRF Anthropology and Sociology Social Worker की यहां पर Post है इसके अलावा Project Senior Technical Assistant Project Assistant सभी के लिए यहां पर Post है इनके लिए यहां पर आप देख सकते हैं इनके लिए यहां पर 21 अपरेल का रहने वाला है लेकिन हम बात करेंगे Nursing की Nursing के लिए यहां पर Project Assistant की Post है जो की 4 होने वाली है यहां पर Age Limit आपकी 30 साल से ज्यादा नहीं मांगी गई है Blood Drawing का आपको आना चाहिए यानि कि Blood Sample आपको Collection करना होगा BSC Nursing वाले कंडेड यहां पर Apply कर सकते हैं और MLT-DMLT वाले भी Apply कर सकते हैं तो Venus Blood Drawing का आपका जो है Experience मांगा गया है यहां पर दोस्तों इसके लिए आपका Walken Interview रहेएगा Times and Condition यहां पर लिखा गया है Number of Post Increase and Decrease की जा सकती है Temporary Basis पर है Purely ICMR के Age Relaxation कानून के द्वारा चलने वाला है यहां पर HCHT बगेरा को 5 years का और OBC को 3 years का यहां पर Age Relaxation दिया जाएगा बाखी सभी Conditions as per Government norms के इसाफ से और ICMR norms के इसाफ से रहने वाली है इसके लवा आगे आप कुछ जानना चाते हैं तो हमें comment box में लिखे आपको reply जरूर दिया जाएगा और अभी तक आपने हमारा टेलिग्राम ग्रूप जो इन नहीं किया हो तो जरूर कर ले वीडियो में नहीं के लिए आप सभी गदने वालते हैं कि दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है नर्सिंग रिव्यूज एंड क्यूज को तो दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर लें साथी बेल आइकन प्रेस करकर ओल नोटिफिकेशन पर जरूर क्लिक करें ताकि दोस्तों सभी नोटिफिकेशन की अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे इसके अलावा दोस्तों हमारे एक और यूटुब चैनल है जिसका नाम है मेडी स्टडी आईक्यू दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले यहाँ पर यहाँ देख सकते हैं आप इंपोटेंट वीडियो मेडिसीन से रिलेटेड आपको हम डालते है यहाँ इमर्जिंसी ड्रक से रिलेटेड वीडियो डाला गया है दवा यानि की जो मेडिसीन से उनमें आई पी बी और यूएस बी का क्या मतलब होता है यहाँ पर लिखा गया है आई भी केनला का पूरा डिटेल में वीडियो बनाया गया है दोस्तों तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तो हमारा टेलिग्राम चेनल यदि आभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरू सब्सक्राइब कर ले यहाँ पर 2.7 के सब्सक्राइबर है और दोस्तो यहाँ पर यदि आपको इनके यूटूब से नोटिफिकेशन नहीं पराप्त होता है तो सबी वीडियो के अपडेट हम इस चैनल पर डालते हैं इसके साथ ही दोस्तो सबी नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे यहाँ पर अभी लेटेश्ट जैसा कि आप देख सकते हैं जिपमर से नोटिफिकेशन आया है जो कि हमने डाल दिया है तो दोस्तो यहाँ पर लेटेश्ट नोटिफिकेशन हम डालते हैं साथ में कभी कभी क्यूज के कुशन भी डालते रहते हैं तो इंपोटेंट सब्डेट के लिए दोस्तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें